प्रणाम आप सभी को, मेरा नाम रोशन है, दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ मसुहूर कथाकर मुनसी प्रेम चंजी की लिखी एक बेहद ही लोग प्रिय कहानी जिसका सिर्शक है मुफ्त का यस, तो आएए सुरू करते हैं कहानी का पाठ उन दिनों संयोग से हाकिम जिला एक रसिक सज्जन थे, इतिहास और पुराने सिक्कों की खोज में उन्होंने अच्छी ख्याती प्राप्त कर ली थी, इसवर जाने दफ्तर के सूखे कामों से उन्हें एतिहासिक छान भीन के लिए कैसे समय मिल जाता था, वहां तो तब किसी अपसर से पूछिये तो वह यही कहता है, मारे काम के मारा जाता हूँ, सिर उठाने के फुरसत नहीं मिलती, शायद शिकार और सैर भी उनके काम में सामिल है, उन्हस जन की कीरतियां मैंने देखी थी और मन में उनका आदर करता था, लेकिन उनकी अपसरी किसी प्रकार की घन स्टता में बाधक थी, मुझे संकोज था कि अगर मेरी ओर से पहल हुई, तो लोग यही कहेंगे कि इसमें मेरा कोई स्वार्थ है, और मैं किसी दशा में भी यह इलजाम अपने सिर नहीं लेना चाहता, मैं तो हुकाम की दावतों और सारवजनिक उत्सवों में नेउता दे अधाल है या विद्वासरम किसी गवर्नर के नाम से खोला गया, तो अपने देश बंधों की दास मनोवड़ती पर घंटो अफसोस करता हूँ, मगर जब एक दिन हाकिम जिला ने खुद मेरे नाम एक रुक्का भेजा कि मैं आपसे मिलना चाहता हूँ, क्या आप मेरे बंग वह हाकिम जिला होंगे तो अपने घर के होंगे, कोई सरकारी या जाबते का काम होता तो आपका जाना अनिवारे था, लेकिन नीजी मुलाकात के लिए जाना आपकी सान के खिलाफ है, अखिर वह खुद आपके मकान पर क्यों नहीं आए, इससे क्या उनकी शान में बट्टा लग जाता, इसी लिए तो खुद नहीं आए कि वह हाकिम जिला है, इन अहमक हिंदोस्तानियों को कब यह समझ आएगी कि दफ्तर के बाहर वे भी वैसे ही साधारन मनुस से हैं जैसे हम और आप, शायद ये लोग अपनी घरवालियों से भी अपसरी जदाते होंगे, अपना साहब ससुराल गए, शायद इस्तरी को विदा कराना था, जैसा आम रिवाज है, ससुर जी ने पहले ही वादे पर लड़की को विदा करना उचितना समझा, कहने लगे, बेटा, इतने दिनों के बाद आई है, अभी कैसे विदा कर दूँ, भला चाह महीने तो रहने दो, कुछ तुम्हारे हाथ बिक थोड़े ही गई हो, दामाद साहब अपसर थे, जामे से बाहर हो गए, तुरंत गोहरे पर बैठे और सदर की राह ली, दूसरे ही दिन ससुर जी पर संबन जाड़ी कर दिया, बेचारा बूढ़ा आदमी तुरंत लड़की को सांथ लेकर लिख लिखोगे तो फौरन गिरफतार कर लिए जाओगे, हाकिम जिला जरा भी मुरावत न करेंगे, कह देंगे यह गवर्मेंट का हुक्म है, मैं क्या करूँ, अपने लड़के के लिए कानून गोई या नायब तहसीलदारी की लालसा तुम्हें है नहीं, वेर्थ क्यों दोड़े जाओ, लेकिन मुझे मित्रो की यह सलाह पसंद ना आई, एक भला आदमी जब निमंतरन देता है, तो किवल इसलिए अस्विकार कर देना की हाकिम जिलाने भेजा है, मुट मर दी है, बेशक हाकिम सहब मेरे घर आ जाते तो उनकी शान कम न होती, उदार हिर्दय व और उपन्यासकारो की मेजबर निमंतरित होने में प्रधान मंतरी भी अपना गौरो समझेगा, हाकिम जिला की तो गिंती ही क्या है, लेकिन यह भारत वर्ष है, जहां हर एक रईस के धरवार में कवी संब्राटो का जथ था, रईस के कीरतीमान के लिए जमा रहता था, और आज भी ताजबोशी में हमारे लेखक वरिंदब बिना बुलाए राजाओं की खित्मत में हाजिर होते हैं, कसीदे पेश करते हैं और इनाम के लिए हाथ पसारते हैं, तुम ऐसे कहा के बड़े वह हो की हाकिम जिला तुमारे घर चला आए, जब तुम में इतनी अकड और में जाजी है, तो वह तो जिले का बादसा है, अगर उसे कुछ अभिमान भी हो तो उचित है, इसे उसकी कमजोरी कहो, बेहूदगी कहो, मुर्खता कहो, उजडता कहो, फिर भी उचित है, देमता होना गर्ब की बात है, लेकिन मनुस्य होना भी अपराद नहीं, और मैं तो कहता हूँ कि इस्वर को धन्यवाद दो कि हाकिम जिला तुम्हारे घर नहीं आए, वरना तुम्हारी कितनी भध होती, उनके आदर सत्कार का सामान तुम्हारे पास कहा था, गत की एक कुरसी भी नहीं है, उन्हें क्या तीन टांगो वाले सिंगहासन पर बैठाते, या मटम क्या है, अपना भाग्य सरा हो कि अपसर साहब तुम्हारे घर नहीं आए और तुम्हें बुला लिया, चार पांच रुपे बिगड़ भी जाते और लज्जित भी होना पड़ता, और कहीं तुम्हारे परमदुर भग्य और पापों के दंड सोरूप उनकी धर्मपत्नी भी उनके साथ होती, तब तो तुम्हें धर्ती में समा जाने के सिवा और कोई ठिकाना न था, तुम या तुम्हारी धर्मपत्नी उस महिला का सतकार कर सकती थी, तुम्हारी तो गिगगी बंद जाती साहब, बदहवास हो जाते, वह तुम्हारे दीवान खाने तक ही न रहती, जिसे तुम्हारी गरीबी अवस्य है पर फूहडपन नहीं, अंदर तो पगपग पर फूहडपन के द्रिश्य न जराते, तुम अपने में फटे पुराने पहन कर और अपनी विपननता में मगन रहकर जिंदगी बसर कर सकते हो, लेकिन कोई भी आत्मा भिमानी आदमी यह पसंद नहीं कर सकता कि उसकी दुरवस्ता दूसरों के लिए विनोध की वस्तू बने, इन लेडी साहिबा के सामने तो तुम्हारी जबान बंद हो जाती। प्रकृती को तब्दील करना उनकी शक्ती के बाहर था। मुझे इस प्रसंग को कोई महत्व देने की कोई बात भी न थी। महत्व न दिया, उन्होंने मुझे बुलाया, मैं चला गया। कुछ गपशप किया और लौट आया। किसी से इसका जिक्र करने की जरूरत ही लेकिन टोहियों ने जाने कैसे टोह लगा लिया। विशेश समुदायों में यह चर्चा होने लगी कि हाकेम जिला से मेरी बड़ी गहरी मैतरी है और वह मेरा बड़ा सम्मान करते हैं। अतिशोक्ती ने मेरा सम्मान और भी बढ़ा दिया। यहां तक मसहूर हुआ कि वह पोर्ट नहीं लिखते। कोई भी समझदार आदमी इस सख्याती से लाव उठा सकता था। स्वार्थ में आदमी बावला हो जाता है। तिनके का सहारा ढूंडता फिरता है। ऐसो को विश्वास दिलाना कुछ मुश्किल न था कि मेरे द्वारा उनका काम निकल सकता है। ल टैक्स वालों की सकतियों से दुखी था। किसी की यह शिकायत थी कि दफ्तर में उसकी हकतलफी हो रही है और उसके पीछे के आदमियों को दनादन तरक्या मिल रही है। उसका नंबर आता है तो कोई परवाह नहीं करता। इस तरह का कोई न कोई प्रसंग नित्ते ही मेरे पास आने लगा। लेकिन मेरे पास उन सब के लिए एक ही जवाब था मुझसे कोई मतलब नहीं। एक दिन मैं अपने कमरे में बैठा था कि मेरे बचपन के एक सहपाथी मित्र आटप के। हम दोनों एक ही मकतब में पढ़ने जाया करते थे। कोई 45 साल की पुरानी बात मेरी उम्र 19 साल से अधिक न थी। वह भी लगबग इसी उम्र के रहे होंगे लिकिन मुझसे कहीं बलवान और हिरिस्ट पुष्ट। मैं जहीन था वह निरे कौदन। मौलवी साहब उन से हार गय थे और उन्हें सबक पढ़ाने का भार मुझ पर डाल दिया गया था। अप सफल रही वहां मेरा प्रेम सफल हो गया। बलदेव चल निकला खलिक बारी तक जा पहुचा मगर इस बीच में मौलवी साहब का स्वरगवास हो गया और वह शाखा तूट गई। उनके चात्र भी इधर उधर हो गये तब से बलदेव को केवल मैंने दो तीन बार रास्ते म मैं अब भी वही सिंक्या पहलवान हूँ और वह अब भी वही भीमकाय। राम राम हुई छेम कुशल पूछा और अपनी अपनी राह चले। मैंने उनसे हाथ मिलाते हुए कहा आओ भाई बलदेव मजे में तो हो कैसे याद किया क्या करते हो आजकल। बलदेव ने विधित अक्तब वाली बात जब तुम मुझे पढ़ाया करते थे। तुम्हारी बदवलत चार अक्षर पढ़ गया और अपनी जमिंदारी का काम संभाल लेता हूँ। नहीं तो मोडख ही बना रहता। तुम मेरे गुरु हो भाई सच कहता हूँ। मुझ जैसे गधो को पढ़ाना तुम्हारा ही काम था। नजाने क्या बात थी कि मौलवी साहब से सबक पढ़कर अपनी जगह पर आया नहीं कि बिलकुल साफ। तुम जो पढ़ाते थे वह बिना याद किये ही याद हो जाता था। तुम तब भी बड़े जहीन थे। यह करकर उन्होंने मुझे सगर्व न पढ़ जाओं। 45 साल का युग मानो बिलकुल गायब हो जाता है। वह मकतब आखों के सामने फिरने लगता है और बचपन सारी मनोहरताओं के साथ ताजा हो जाता है। बलदेव ने भी द्रवित कंठ से उतर दिया। मैंने तो भाई तुम्हें सदैव अपना इस्टदेव समझा है। जब तुम्हें देखता हूँ तो चाती गजबर की हो जाती है कि वह मेरा बचपन का संगी जा रहा है जो समया पढ़ने पर कभी दगा न देगा। तुम्हारी बड़ाई सुन सुनकर मन ही मन प्रसन्न हो जाता हूँ। लेकिन यह बताओ क्या तुम्हें खाना न सेज और बल है वह केवल भोजन के अधीन है। मैं तो अब भी सेर भर दूद और पाव भर घी उड़ाय जाता हूँ। इधर थोड़ा मखन भी खाने लगा हूँ। जिंदगी भरबाल बच्चों के लिए मर मिटे अब कोई यह नहीं पूछता कि तुम्हारी तबियत कैसी ह अगर आज कंधा डाल दूँ तो कोई एक लोटे पानी को न पूछे। इसलिए खूब खाता हूँ और सबसे ज्यादा काम करता हूँ। घर पर अपना रोब बना हुआ है वही जो तुम्हारा जेठा लड़का है उस पर पुलिस ने एक जूठा मुकदमा चला दिया है। ज इधर गाउं में एक डाका पड़ गया दारोगा जी ने तहकीकात में उसे भी फास लिया। आज एक सप्ताह से हिरासत में है। मुकदमा मुहम्मद खलील डिप्टी के इजलास में है और मुहम्मद खलील और दारोगा जी से दात काटी रोटी है। अवस्या सजा हो तुम जाकर हाकिम जिला से इतना कह दो कि मुकदमा जूटा है आप खुद चल कर तहकीकात कर लें। बस देखो भाई बचपन के साथ ही हो नहीं न करना। जानता हूँ तुम इन मुआमलों में नहीं पढ़ते और तुम्हारे जैसे आदमी को पढ़ना भी न चाहिए। इतना समझ लो कि मुआमला बिलकुल छूट न होता तो मैं कभी तुम्हारे पास न आता। लड़के की मा रो रोकर जान दिये डालती है बहु ने दाना पानी छोड़ रखा है। साथ दिन से घर में चूला नहीं जला। मैं तो थोरा सा दूद पी लेता हूँ लेकिन दोनो सास बहुतो निराहार पड़ी हुई है। अगर बच्चा को सजा हो गई तो दोनों मर जाएंगी। मैंने यही कहकर उन्हें ढाड़स दिया है कि जब तक हमारा छोटा भाई सलामत है कोई हमारा बाल बाका नहीं कर सकता। तुम्हारे भावी ने तुम्हारी एक पुस्तक प लाओं। तुम्हें उसकी नजरों से गिराने के लिए तुम्हें छोकडा मरियल सब कुछ कहता हूं पर तुम्हारे सामने मेरा रंग नहीं जमता। मैं बड़े संकट में पड़ गया। मेरी ओर से जितनी आपत्या हो सकती थी उन सब का जवाब बल्देव सिह ने पहले ही स दे दिया था। इनको फिर दुहराना वेर्थ था। इसके सिवा कोई जवाब न सूझा कि मैं जाकर साहब से कहूंगा। हाँ इतना मैंने अपनी तरब से बढ़ा दिया कि मुझे आशा नहीं कि मेरे कहने का विशेश खयाल किया जाए क्योंकि सरकारी मुआमलों में हुकाम हमेशा अपने मात हतों का पक्छल लिया करते हैं। बल्देव सिंग ने प्रसन्न होकर कहा इसकी चिंता नहीं तकदीर में जो लिखा है वह तो होगा ही बस तुम जाकर कह भर दो। अच्छी बात है कह दूँगा। तो कल जाओगे। हाँ वर्षे जाओँगा। यह जरूर कहना कि आप चल कर तहकीकात कर लें। हाँ हाँ यह जरूर कहूंगा। और यह भी कह देना कि बल्देव सिंग मेरा भाई है। मैंने कहा जूट बोलने के लिए मुझे मजबूर न करो। बल्देव सिंग बोला तुम मेरे भाई नहीं हो मैंने तो हमेशा तुम्हें अपना भाई समझा है। अच्छा अच्छा ठीक है यह भी कह दूँगा। ही गुझाइस थी कि साहब ने मेरी बात स्विकार नहीं की। कई दिन गुजर गये थे। मैं इस वाकिये को बिल्कुल भोल गया था। सासा एक दिन बल्देव सिंग अपने पहलवान बेटे के साथ मेरे कमरे में दाखिल हुए। बेटे ने मेरे चड़नों पर सिर रख दि और बदनाम करते हो अगर फिर ऐसा जूटा मुकदमा लाए तो बर्खास्त कर दिये जाओगे। दरोगा जी बहुत जहें पे मैंने उन्हें जुक कर सलाम किया। बच्चा पर घरो पानी पर गया। यह तुम्हारे सिफारिश का चमतकार है। भायजान अगर तुमने मदद नकी होती तो हम तबाह हो गए थे। यह समझ लो कि तुमने चार प्राणियों की जान बचा ली। मैं तुम्हारे पास बहुत डरते डरते आया था। लोगों ने कहा था उनके पास नहाक जाते हो वह बड़ा बेमुरवत आदमी है। उसकी जात से किसी का उपकार नहीं हो स बैठा कह रहा था कि तुम चाहे कितने ही रुखे और बेलाग हो लेकिन मुझ पर अवश्यत दया करोगे। यह कहकर बलदेव सिंग ने अपने बेटे को इशारा किया वह बाहर गया और एक बरा सा गठर उठा लाया जिसमें भांती-भांती की देहाती सोगाते बंधी मैं तो साहब के पास गया भी नहीं लेकिन कौन सुनता है। मुझे इतनी हिमत न हुई कि मैं इस बात का विश्वास दिलाता इसका जो अर्थ निकाला गया वही मैं चाहता था। मुफ्त का एहसान छोरने का जीना चाहता था। अंत में जब मैंने जोड़ देकर कहा कि किसी से इस बात का जिक्र न करना नहीं तो मेरे पास भरियादों का मेला लग जाएगा तो मानो मैंने स्विकार कर लिया कि मैंने सिफारिश की और जोरो से की। दोस्तों उम्मीद करता हूँ यह कहानी आपको पसंद आई होगी ऐसे ही धेरो कहानिया सुनने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बहुत बहुत धन्यवा हुआ है